हेलो एवरीवन, आज हम बात करेंगे गोरखपुर विश्वविद्यालय के जो BSc, BCom, BA, MA और MSc first semester में जो भी स्टूडेंट हैं उनके एग्ज़ाम के बारे में हम बात करने वाले हैं कि उनका एग्ज़ाम का जो डेट है यानी टाइम टेबल थोड़ा सा चेंजेज हुआ है। तो थोड़ा सा एक बार आप समझ लीजिए, अगर आप एक बार अपना कोर्स कोड है वो मैच करके एक बार जो मैं आपको डेट शीट जो DDU GKP ने नया जो डेट शीट जारी किया है उसके अकॉर्डिंग अपना आप सब्जेक्ट को मैच कर लीजिएगा। हालांकि 17 जनवरी से एग्ज़ाम होना तय है, ठीक है, अभी कोई न्यूज़ नहीं है, तो एग्ज़ाम तो उसी डेट पे स्टार्ट हो रहा है, ठीक है, लेकिन कुछ थोड़ा सा चेंजेस हुए हैं टाइम टेबल में, तो एक बार अपना मैच कर लीजिएगा अपना, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले हम सब्जेक्ट कोड एक बार आपको दिखा देते हैं और सब्जेक्ट कोड मैच कर लीजिएगा। सबसे पहले मैं आपको BSc first year यानी जो BSc first semester में बायो और मैथ के जो स्टूडेंट हैं उनका मैं एक टाइम टेबल बता देता हूं कि कब कब उनका पेपर होने वाला है। तो आइए देखते हैं। तो जो स्टूडेंट BSc first semester में मैथ और बायो ग्रुप से हैं उनका मैं एक टाइम टेबल में उनको बता देता हूं कि कब कब थोड़ा सा चेंजेस हुआ है, क्योंकि 23 को पेपर यहाँ पर था लेकिन वो चेंज कर दिया गया है, 24 को कर दिया गया है। यानी जो बायो ग्रुप के स्टूडेंट हैं उनका टाइम टेबल आप देख सकते हैं, उनका पेपर जो है 22 जनवरी को बॉटनी का पेपर है जिसका नाम है बेसिक ऑफ बॉटनी, और 24 जनवरी को है उनका micro and plant pathology, हाँ बॉटनी का जो सेकंड पेपर है। उसके बाद 27 तारीख को केमिस्ट्री का पेपर है, जो कोड देख सकते हैं आप, बेसिक केमिस्ट्री। उसके बाद 28 तारीख को है केमिस्ट्री का जो सेकंड पेपर है फंडामेंटल ऑफ केमिस्ट्री, वो है। 6 तारीख को है आपका जूलॉजी का पेपर है, जूलॉजी का कोड देख लीजिए आप, बेसिक ऑफ जूलॉजी। और 7 तारीख को आपका है जूलॉजी का सेकंड पेपर, ये आप देख सकते हैं, इनका कोड दे रखे हैं। तो बायो ग्रुप का रहा बॉटनी, जूलॉजी, केमिस्ट्री का। अब देखिए आप मैथ ग्रुप का, मैथ ग्रुप का देखेंगे तो मैथ का जो पेपर है वो है 22 तारीख को ही है मैथ का पेपर, फर्स्ट पेपर जिसका नाम है बेसिक ऑफ मैथमेटिक्स। उसके बाद सेकेंड पेपर जो मैथ का है वो है differential calculus and integral calculus. उसके बाद केमिस्ट्री का पेपर जो है 27 तारीख को है बेसिक केमिस्ट्री। उसके बाद नेक्स्ट आपका जो है केमिस्ट्री का सेकंड पेपर है फंडामेंटल ऑफ केमिस्ट्री। हाँ, फिजिक्स का पेपर आप देख सकते हैं यहाँ पर, फिजिक्स का पेपर जो है देख लीजिए आप, फिजिक्स का पेपर जो है आपका बेसिक फिजिक्स जो है 6 तारीख को है और 7 तारीख को ही mathematical physics and Newtonian mechanics है। तो ये रहा BSc first semester के बायो और मैथ ग्रुप के जो भी स्टूडेंट हैं वो एक बार अपना स्क्रीनशॉट ले लेंगे और देख लेंगे शेड्यूल, ठीक है। थोड़ा सा चेंजेस हुआ है, ठीक है। चलिए एक बार दिखा देते हैं आपको सब्जेक्ट कोड, उसके बाद पेपर वाइज मैं सब्जेक्ट कोड किस पेपर डेट को किस पेपर है, आइए देखते हैं।
देखिए थोड़ा सा चेंज, पहले जो Time Table आया था उसमें थोड़ा सा चेंजेज हुआ है, तो एक बार देख लीजिए। मैं आपको सब्जेक्ट कोड दिखा दे रहा हूँ, एक बार अपना सब्जेक्ट कोड आप देख लीजिए। यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा सब्जेक्ट और ये है उनका कोड। फिर से यहाँ पे सब्जेक्ट, ठीक है, दे रखा है, कोर्स दे रखा है, इस एक कोर्स टाइटल है और यह सब्जेक्ट कोड है, ये सब्जेक्ट है, ठीक है। ये आपका कोर्स है, MA, MSc, BCom, BSc वगैरह जो भी आप करते हैं, तो एक बार आप मैच कर लीजिएगा। डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक भी दे दूंगा, ठीक है। अपना जो भी आपका सब्जेक्ट है, सब्जेक्ट कोड एक बार देख लीजिए, उसी के अनुसार Time Table में मैच करिएगा, तभी आपको पता चल पाएगा कि कब आपका पेपर है, ठीक है। तो एक बार देख लीजिए, ज़्यादा कुछ चेंजेस नहीं है, हल्का फुल्का बस थोड़ा सा चेंजेस हुआ है, तो देख लीजिएगा आप आपका पेपर कब है। देखिए जैसे यहाँ बात करते हैं MSc first semester के जो स्टूडेंट हैं उनका सब्जेक्ट कोड ये है, ठीक है, और कोर्स टाइटल ये है, देख लेंगे सब लोग। तो देखने के बाद अब हम देखेंगे Time Table देखेंगे कि कब कब किसका पेपर है। कोड आप एक लोग देख लीजिए, मैं एक बार और आपसे बोल रहा हूँ, डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा, लिंक के थ्रू आप जाके उसको डाउनलोड कर लीजिएगा और अपना सब्जेक्ट कोड देख लीजिएगा, उसके बाद अपना Time Table भी देख लीजिएगा। तो bsc first semester के जितने भी थे, एक कुछ माइनर सब्जेक्ट हैं, इसको भी आप देख लीजिएगा, ठीक है। अब चलते हैं, हम देखते हैं कि क्या चेंजेस हुए हैं। देखिए जो पहला हमारा Time Table डेट आया था 10/1 को आया था, ये 13 का है, ठीक है। तो थोड़ा बहुत चेंजेज हुए हैं, जैसे यहाँ पर 23 को पेपर था लेकिन यहाँ पर 23 पेपर नहीं है। तो बहुत से बच्चे कमेंट कर रहे थे कि सच क्या चेंज हुआ, क्या चेंज हुआ है। हाँ, तो देख लीजिए ये आपका 22/1/2022 को ये बॉटनी मैथ, हाँ ये जो जो जिसका कोड होगा वो देख लेगा। यहाँ बॉटनी और मैथ का दिख रहा है, ठीक है। केमिस्ट्री का यहाँ पर देख सकते हैं 27 को है, 28 को है, ठीक है। तो देख लीजिएगा bsc first semester के जो भी स्टूडेंट हैं, हाँ अपने अनुसार देख लीजिए अपने कोड के अनुसार कि कब कब क्या चेंजेस हुए हैं। जैसे आप देखेंगे तो 6 तारीख को आपका यहाँ पर फिजिक्स का पेपर है, तो आप अपने अनुसार अपना देख लीजिएगा अपना कोड क्या है आपका और कब कब पेपर हुआ, कब कब पेपर है। और ये देखिए ये हमारा एग्रीकल्चर वालों के लिए है I think. तो देख लीजिएगा अपना कोड और एक बार मैच कर लीजिएगा क्या चेंज हुआ, क्या डेट में क्या चेंजेस हुआ है, एक बार ज़रूर देख लीजिएगा आप लोग, ठीक है। वैसे फर्स्ट सेमेस्टर का मैंने बता दिया था, हाँ। तो चलिए फिर मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। कोई और भी न्यूज़ होगा तो हम आपके लिए अपडेट जरूर करेंगे एग्जाम से रिलेटेड। वैसे मैक्सिमम चांसेस हैं कि एग्ज़ाम कराया जाएगा फर्स्ट सेमेस्टर में, जो भी BCom BSc के स्टूडेंट हैं उनका एग्ज़ाम कराया जाएगा, ठीक है। चलिए इसके साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक thank you, bye bye.